Hello everyone, welcome अब welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल khushi sihogiya पर। तो बेसिकली आज का जो ये वीडियो होगा वो ऑल अबाउट kajal से रिलेटेड होंगे। तो मैं आपको इस वीडियो में वो सारे काजल्स दिखाऊंगी जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, जिसको मैं रेगुलरली यूज़ करना पसंद करती हूँ। तो देखो, kajal की जो अगर हम बात करें ना, तो बहुत सारे लोग हैं जो अपने आइज़ पर kajal लगाना नहीं पसंद करते हैं, जैसे कि मैं। बेसिकली मुझे kajal अपने आइज़ में लगाना नहीं पसंद है क्योंकि मेरी जो आई है वो ज़्यादा वाटरी है। मतलब kajal लगाते ही वाटर कैसा भी आप किसी भी ब्रांड का दे दो, मैं kajal अगर लगाती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा आई में वाटर आने लगता है और उसके बाद you know सारे जो kajal है वो वॉश आउट हो जाते हैं। सो स्मज प्रूफ हो नहीं हो, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे। और मैं जो हूँ वो kajal अपने साथ इसलिए भी मोस्टली रखना पसंद करती हूँ क्योंकि मुझे उससे आई का जो लुक है वो क्रिएट, स्मोकी आइज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं क्रिएट करने में। और बेसिकली मैं जहाँ कोई फंक्शन पार्टी हो या कहीं भी कुछ छोटे मोटे ओकेज़न भी होते हैं तो वहाँ kajal अपनी आंखों में लगाने के बजाय मैं ज़्यादातर अपने आईलिड पर लगाना एज ए आई शैडो ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो चलिए अभी शुरू करते हैं अपना वीडियो। I hope आपको ये जितने भी काजल्स के रिलेटेड कंपनीज मैं बताऊंगी वो आपको अच्छे लगेंगे और जितने भी हैं काजल्स के लिंक नीचे below in the description box में दे दूंगी, अगर आपको पसंद आएगा तो वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So in this video I am going to cover 5 brands of kajal. So first I am going to share with you guys this pop, sugar pop का kajal. तो ये आ, बात करूँ kajal की तो ये है लॉन्ग वियर kajal और इसमें और भी कलर्स अवेलेबल हैं। तो इसका जो शेड है उस जितने भी सारे इस वीडियो में मैं काजल्स दिखाऊंगी वो ब्लैक कलर दिखाऊंगी। देखो अब काजल्स की तो क्या हूँ क्या ही मैं कहूँ, बहुत सारे जो कलर्स है वो अवेलेबल हो गए हैं। तो जितने भी सारे काजल्स हैं मैं ब्लैक कलर में ही दिखाऊंगी आपको।
So my second choice is this Sugar का पॉप kajal, बहुत ही अच्छी है, स्मूथली आई पर चलती है और लॉन्ग वियर है। सो, इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट is this mamaeatrh का kajal जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। First I will talk about this packaging. Packaging is a very worst. मैंने एक आई लुक क्रिएट करने का सोचा था बट मेरी जो न्यू kajal है ये वो स्टक हो गई है, ना बाहर आती है ना अंदर जाती है, समझ में नहीं आता मैं इसका क्या करूँ। मेरे जो पैसे हैं वो वेस्ट हो गए हैं। तो I will not suggest you this guys. और mamaeatrh के प्रोडक्ट में ना बेसिकली मैं बात करूँ ना तो उनके प्रोडक्ट की जो पैकेजिंग होती है वो मोस्टली बैड ही होती है। आ, मैंने एक लिप बाम भी मंगाया था, वो भी बैड ही पोजीशन में मुझे रिसीव हुई थी। तो मुझे ये kajal भी उसी तरीके से बैड कंडीशन में ही रिसीव हुई है। So next kajal I will talk about this eyeliner with kajal two in one है। ये blue heaven की है और इस पर भी आप ट्रस्ट कर सकते हो। टू टू थ्री आवर्स के लिए ये आपकी आइज़ पर स्मूथली चलती है और स्टे भी करती है। सो, uh, मैं ये जो वीडियो है ना वो डे लाइट में शूट कर रही हूँ ताकि आपको जो भी है वो क्लियर पता चल सके और वन स्वाइप अप मैं दिखा रही हूँ। हैंड पर सोचिंग काजल्स की मुझे समझ में नहीं आती, मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं बट वो हैंड की सोचेज दिखाते हैं तो मुझे ये नहीं समझ आता कि आइज एंड हैंड की सोचेज जो है ना वो एकदम से अलग है, दोनों को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं। So first my choice is this Lakme. Obviously जो इंडियंस हैं उनको kajal की कंपनीज जो है, ब्रांड है, वो लैक्मे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और मुझे लगता है ये मोस्टली बिकती भी है ऑफकोर्स, क्योंकि ये बहुत स्मूथ चलती है और लॉन्ग वियर है, लॉन्ग लास्टिंग है। तो first choice is this my Lakme की। So next I will talk about this Mayglamm की तरफ से सुपर फूड का kajal. काफ़ी ये भी स्मूथली चलती है और बहुत अच्छी kajal है ये भी, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। सो, uh, इस तरीके से आप देख सकते हो, वन स्वाइप अप है।
सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी होगी तो please subscribe to my channel and like this video and don't forget to share with your family, friends and relatives this video. बहुत सारे लोग हैं जो मेरे वीडियो को देखते हैं but they do not subscribe to my channel. Please don't do this, please subscribe. मेरी मेहनत को आप एक सब्सक्राइब के जरिए क्या कर सकते हो, एफर्ट को मेरे आ, वो बोलते हैं ना कि कुछ दे सकते हो, तो वो आप कर सकते हो। So please subscribe to my channel please. तो रखिए अपना ख्याल, मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.